महफिल महफिल ऐ शमा फिरती हो कहाँ।
वो अनजाना ढूंढती
आपने फिल्म तीसरी मंजिल में गाने का ये शॉट देखा। अब आप ये बताइए कि आपको ये शॉट कैसा लगा? क्या ठीक से देखा नहीं? अच्छा, तो एक बार फिर से ये शॉट देख लीजिए।
महफिल महफिल ऐ शमा फिरती हो कहाँ।
वो अनजाना।
अब बताइए, कभी इसी शॉट की वजह से अभिनेता शम्मी कपूर और फिल्म तीसरी मंजिल के डायरेक्टर विजय आनंद के बीच ठन गई थी। शम्मी कपूर ने फिल्म निर्माता नासिर हुसैन से विजय आनंद की शिकायत कर दी थी और उनसे कहा था कि गोल्डी आपकी फिल्म डुबा देगा।
के चला जाऊंगा फिर मैं न जाने कहाँ।
ओ मेरे सोना।
नमस्कार। उन्नीस सौ छियासठ में एक फिल्म आई थी, नाम था तीसरी मंजिल। फिल्म का नाम तीसरी मंजिल इसलिए रखा गया था क्योंकि फिल्म में किसी का कत्ल एक होटल की तीसरी मंजिल पर होता है। फिल्म की पूरी कहानी इस मर्डर पर टिकी होती है। इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे थे विजय आनंद यानी गोल्डी। फिल्म में हीरो थे शम्मी कपूर और heroine Asha Parekh।
Good morning mister Anil Kumar.
आप मुझे सोना नाम से पुकारे तो मेरे दिल को ज्यादा खुशी होगी।
क्यों?
छोटा है, सुंदर है और फिर मेरे सब चाहने वाले मुझे सोना कहते हैं।
मैं आपके चाहने वाले में नहीं।
तब नासिर हुसैन की हर फिल्म में आशा पारेख ही हीरोइन हुआ करती थी। खैर, तीसरी मंजिल की शूटिंग शुरू हुई। शूटिंग का पहला दिन भी आ गया। फिल्मी दुनिया से जुड़े लोगों को मालूम है कि कलाकार और निर्देशक दोनों के लिए शूटिंग का पहला दिन बहुत खास होता है। इस दिन कलाकार डायरेक्टर की प्रतिभा आजमाते हैं और डायरेक्टर सोचता है कि शूटिंग का पहला दिन है, अगर मैंने इसे आज ढील दे दी तो फिल्म पूरी होने तक ऐसे ही करते रहना पड़ेगा। हर स्टार कलाकार निर्देशक पर अपनी बात चलाना चाहता है, इसीलिए वो चाहता है कि उसे अपने पसंदीदा निर्देशक के साथ काम करने का मौका मिले और अगर किसी वजह से दूसरे डायरेक्टर के साथ काम करना पड़ता है तो वो थोड़ा कसमसाता है। पहले अक्सर ऐसा होता था। तो फिल्म तीसरी मंजिल के हीरो शम्मी कपूर भी चाहते थे डायरेक्टर विजय आनंद यानी कि गोल्डी उनकी हर बात माने, उनकी जिद पूरी करे। उधर गोल्डी चाहते थे कि शम्मी पहले दिन जरा शांति से काम ले ताकि वो कलाकारों की भावनाएं समझ सकें। वैसे भी शूटिंग में लाइट्स ऑन होने के बाद कैमरे के सामने खड़े कलाकार और कैमरे के पीछे खड़े निर्देशक के बीच एक तरह का बिन बोला संवाद चलता रहता है। तो फिल्म तीसरी मंजिल की शूटिंग जब शुरू हुई तो कई सीन में गोल्डी को लगा कि शम्मी कपूर उनकी बात मानने में कुछ आनाकानी कर रहे हैं। कुछ दिन ऐसे ही चला। फिर एक दिन बांद्रा के महबूब स्टूडियो में एक गाने का सेट लगाया गया।
ओ हसीना जुल्फों वाले जाने जहां ढूंढती है।
शूटिंग के दौरान शम्मी कपूर ने एक दिन गोल्डी से कहा, यार गोल्डी, तुम क्लोजअप तो लेते ही नहीं, सिर्फ लॉन्ग शॉट्स लेते हो। गोल्डी के लिए ये कोई नई बात नहीं थी। देवानंद भी क्लोजअप के लिए जिद किया करते थे। देखो शम्मी, गाने के बीच में क्लोजअप शॉट्स भी लिए जाएंगे। इसके बाद गाने के एक अंतरे के लिए हेलेन और शम्मी कपूर का एक लंबा शॉट गोल्डी ने प्लान किया। इस शॉट की रिहर्सल भी हुई।
महफिल महफिल ऐ शमा।
फिरती हो कहाँ?
वो अनजाना।
मैं जरा मेकअप करके आता हूँ। ये कहकर शम्मी कपूर सेट से चले गए। इस बीच गोल्डी कैमरामैन के साथ शॉट को लेकर बात करते रहे। जब शॉट रेडी हो गया तो शम्मी कपूर को बुलाया गया। बताया गया कि शम्मी साहब तो गाड़ी लेकर निकल गए हैं, अब क्या किया जाए। गोल्डी कुछ समझ नहीं पा रहे थे, फिर भी वो शांति से सेट पर बैठे रहे। दस मिनट बाद शम्मी कपूर फिल्म के निर्माता नासिर हुसैन के साथ सेट पर हाजिर हुए। नासिर हुसैन सेट पर तो आ गए, लेकिन उन्होंने गोल्डी से कुछ कहा नहीं। रात को गोल्डी जब उनके घर पहुंचे तो नासिर हुसैन ने गोल्डी को बताया, आज दोपहर शम्मी कपूर मेरे घर आए और बोले कि नासिर, गाना इतना बढ़िया बना है और गोल्डी गाने को कैसे शूट कर रहा है, खुद आकर देखो, बचा लो अपनी पिक्चर को। नासिर हुसैन जब सेट पर आए और फिर उन्होंने जब गाने की रिहर्सल देखी तो वो शम्मी से बोले, ये तो कमाल का शॉट है, तुम नहीं समझ पाओगे शम्मी। इस शॉट में हेलेन आंख की आकृति में खड़ी हुई होती हैं और शम्मी कपूर सीढ़ियां उतर रहे होते हैं।
जला कर जो छिप गया है वो परवाना।
शम्मी कपूर के लिए गाना गाया है मोहम्मद रफ़ी ने,
ओ हसीना जुल्फों वाली जाने जहां।
हेलेन के लिए गा रही हैं आशा भोसले।
वो अनजाना ढूंढती हूँ वो दीवाना।
फिल्म में संगीत दिया है आर डी बर्मन ने और इस गाने को लिखा है मजरूह सुल्तानपुरी ने। इस एपिसोड में आज बस इतना ही। अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप ज़रूर कर लें। नमस्कार।